नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ स्टफ़ टोमेटो वड़ा की रेसिपी। ये वड़ा खाने में बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। अंदर टमाटर के अंदर स्टफिंग भरी जाती है, उसके ऊपर बेसन का गोल लगता है। इसे आप चटनी, केचप दोनों के साथ खा सकते हैं। बच्चों से लेकर बड़ों तक को मज़ा आएगा ये खाने में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम स्टफिंग बनाएंगे। तो कढ़ाई में दो चम्मच तेल, आधी चम्मच जीरा, एक कटा हुआ प्याज, दो कटी हुई हरी मिर्ची डाल रही हूँ और इसे हम भून लेंगे। प्याज को एकदम हमें लाल नहीं करना है, हल्का सा भूनना है एक से दो मिनट तक। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट और इसे भी एक मिनट तक भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए और अच्छी सी खुशबू आ जाए। एक मिनट के बाद यहाँ पर मैंने तीन बड़े आलू लिए थे उबले हुए, उसे मैंने छील कर इस तरह से कद्दूकस कर लिया, ये डाल दिया है। आधी चम्मच नमक, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया का पाउडर, आधी चम्मच इसके अंदर मैं चाट मसाला डाल रही हूँ। आप चाहे तो आमचूर का पाउडर भी डाल सकते हैं चटपटे के लिए। और अच्छे से सबको हम मिला लेंगे। तो यहाँ पर मैंने तीन बड़े उबले हुए आलू लिए थे, अगर आपके पास छोटे तो आप छः लें। तो अच्छे से आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। आलू के अंदर सारे मसाले लग चुके हैं। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़े से धनिया के पत्ते और एक बार फिर से मिला लेंगे। अगर आपके पास चाट मसाला और आमचूर पाउडर नहीं है तो आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं। एकदम बढ़िया चटपटा स्वाद आएगा। हमारी स्टफिंग तैयार है। गैस को बंद कर लेंगे और अभी ये काफ़ी गर्म है, इसे ठंडा होने ऐसे ही रख देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिए 500 ग्राम टमाटर। तो यहाँ पर टमाटर को मैंने अच्छे से पानी से धो लिया है। अब इसका ऊपर का जो है थोड़ा सा वो निकाल लेंगे और अंदर का इसका जो पल्प है, देखिए ये अंदर का जो है उसे हमें निकाल लेना है। सावधानी से निकालें, टमाटर टूटना नहीं चाहिए। तो देखिए अंदर के बीज और पल्प मैंने सारा अच्छे से निकाल लिया, एकदम खाली हो जाना चाहिए इस तरह से। तो इसी तरह से हम सारे टमाटर का करेंगे। टमाटर को पहले अच्छे से धो लें, उसके बाद ही आप इस तरह से काटें। ऊपर का थोड़ा सा निकाल लें, उसके बाद अंदर के पल्प और बीज दोनों ही आपको निकाल लेने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने ये सारे टमाटर तैयार कर लिए हैं और इसका जो बचा हुआ पल्प है उसे बिल्कुल भी आप ना फेंकें। जब भी आप कोई सब्ज़ी बनाएं जहाँ पर टमाटर डालने की ज़रूरत हो तो आप ये डाल सकते हैं और सब्ज़ी को बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये पल्प को मैं साइड में रख दूँगी और आप देख सकते हैं हमारी स्टफिंग जो है ये आलू वाली ठंडी हो चुकी है। तो अब ये टमाटर लेंगे और इसके अंदर हम अच्छे से ये स्टफिंग को डालेंगे। तो अपने हाथों की मदद से अच्छे से भरे पूरे टमाटर को आपको स्टफिंग से इस तरह से भर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने ये सारे टमाटर कर लिए हैं। अब हम गोल तैयार करेंगे तो उसके लिए एक बाउल ले लिया है। बेसन का गोल तैयार करना है तो दो कप इसके अंदर बेसन, एक चौथाई कप चावल का आटा, इससे एकदम क्रिस्पी बनेंगे हमारे वड़ा। और आधी चम्मच नमक डालेंगे, एक चौथाई चम्मच इसके अंदर बेकिंग सोडा डाल रही हूँ। अब एक कप पानी डालेंगे और अच्छे से मिलाते जाएंगे। गोल जो है अभी हमें गाढ़ा बनाना है। तो यहाँ पर नमक हमने स्टफिंग में भी डाला था तो आप अपने स्वाद के अनुसार डालें इस गोल में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक कप टोटल मैंने पानी लिया थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और हमें गाढ़ा गोल तैयार करना है। तो यहाँ पर जैसे जैसे मिलाते जाएँगे, पूरी जो बेसन की गुठलियाँ वो ख़त्म करते हुए हमें इस तरह से एकदम गाढ़ा गोल तैयार करना है। अब वड़ा तरने के लिए मैंने यहाँ पर ये तेल गरम करने रख दिया था। अब इस तरह से हल्का सा डाल के देखेंगे। देखिए, इस तरह से मैंने थोड़ा सा गोल डाल के देखा है। ऊपर तैर रहा है तो तेल हमें इतना ही गर्म चाहिए, एकदम धुएंदार गर्म नहीं चाहिए। अब ये जो टमाटर हमने तैयार करके रखा था स्टफिंग भरकर ये लेंगे और ये बेसन के गोल में से इसे अच्छे से हम कोट करेंगे, यानी कि पूरा हमें अच्छे से कोट कर लेना है और ये सावधानी से हमें कढ़ाई में डाल देना है। तो ऊपर से देखिए, जहाँ से आप पकड़ेंगे तो वहाँ से थोड़ा इस तरह से हो जाएगा तो थोड़ा सा गोल लगा लें। इसी तरह से हम कढ़ाई में दूसरा भी डाल देंगे और ऊपर से ये हाथ हाथ में जो गोल है वही लगा लेंगे। तो यहाँ पर अभी मैं तीन डाल रही हूँ और डालते समय आपको ध्यान रखना है, तेल काफ़ी गर्म है। अब हमें बिल्कुल पलटना नहीं है तुरंत ही। इसको इस तरह से करछी की मदद से ऊपर तेल डालें पहले। तो यहाँ पर मैंने तीनों में डाल दिया, अब इस तरह से पलटेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से पलटते हुए इसे हमें मध्यम आंच पर तलना है। तो अब इसके ऊपर एक और कोटिंग आएगी तो आपको दिख रहा है कि अभी ये टमाटर दिख रहा है, पर इसके ऊपर एक और कोटिंग आएगी तो ये अच्छे हमारे वड़ा तैयार हो जाएँगे। तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं मैंने इसे मध्यम आंच पर थोड़ा सा तल लिया है। अभी हमारा तलना इसे बाकी है, ये हमने आधा ही इसको तला है तो अब इसे हम निकाल लेंगे। इसी तरह से हम सारे जो वड़ा है वो भी डालेंगे और इसे भी मध्यम आंच पर तलेंगे। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया, इसे आपको पलटना नहीं है, पहले इसके ऊपर तेल डालना है, उसके बाद ही इसे आपको पलटना है और आँच आपको मध्यम ही रखनी है, तेज़ नहीं रखनी है। तो देखिए ये आधे तल चुके हैं तो अब इसे हम निकाल लेंगे इस तरह से। जैसे कि मैंने आपको बताया, ये पूरे हमें नहीं तलने हैं, आधे ही तलने हैं। तो इसी तरह से हम सारे ही तैयार करेंगे। उसके बाद इसके ऊपर फिर से एक बेसन का कोट आएगा। उससे क्या होगा, ये टमाटर का, टमाटर जो दिख रहा है वो भी नहीं दिखेगा और स्वाद भी बहुत ही बढ़िया आ जाता है जब आप डबल कोट करके इसे फिर से तलते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं बचा हुआ गोल है, अभी काफ़ी गाढ़ा है तो इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधा कप और पानी और अच्छे से मिला लेंगे। और हमारे जो वड़े उसके ऊपर एक गाढ़ी वाली कोटिंग तो आ ही चुकी है तो अब ये पतली वाली हम तैयार करेंगे तो इसलिए इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है। अब हमारे वड़े हल्के से ठंडे हो चुके हैं तो इस तरह से लेंगे और ये जो हमने पतला घोल तैयार किया है, इसमें से फिर से हम ये कोट करेंगे और इसके बाद ये तेल में डालेंगे इस तरह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने तीन डाल दिए हैं। अब ऊपर से हमें तेल डालते जाना है और तेल तीनों पर हमने डाल दिया। अब इसे हम पलट कर मध्यम आंच पर ही तलेंगे। तेज़ आंच पर ना तले, मध्यम आंच पर तलेंगे तो अंदर तक अच्छे से ये तल जाएँगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसे तलती जा रही हूँ, एकदम बढ़िया सा ऊपर से कलर आ जाए, क्रिस्पी हो जाए, तब तक इसे हमें तलना है।
तो आप देख सकते हैं बढ़िया कलर भी आ चुका है और ये कितने बढ़िया लग रहे हैं हमारे टोमेटो वड़ा। तो अब इसे हम निकाल लेंगे इस, इस तरह से ये प्लेट में। और ये जो देख सकते हैं ये बचे हुए वड़ा है हमारे जो, इसे भी हम उठाते जाएँगे, वो गोल में से अच्छे से इसे कोट करेंगे और ये तेल में डालते जाएँगे। डबल कोटिंग से जैसे कि मैंने आपको बताया कि स्वाद और भी बढ़ जाता है और और मज़ेदार भी लगते हैं। तो यहाँ पर आप भी इसी तरह से कीजिएगा। तो हमने यहाँ पर ये बचे हुए दो है, इसको भी हम ले लेंगे और इसे भी हम कर लेंगे। तो लीजिए तैयार है एकदम मज़ेदार वाले ये टोमेटो वड़ा। आपने देखा ही कितने आसान है, देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। आप इसे हरी चटनी, केचप, कोई भी चटनी के साथ खाएं, ये बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएंगे। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये कैसी लगी है। आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।